Hello and welcome to the World Wide Post. दोस्तों gold यानी सोने के रिलेटेड ना मेजर अपडेट्स निकल कर आ रही है। India ने रिसेंटली अपना गोल्ड रिजर्व को ना इंक्रीज कर दिया है। India ने अपने सोने के भंडार को बढ़ा दिया है और इतना बढ़ाया है कि India ने गोल्ड रिजर्व को स्टोर करने के मामले में ना Saudi Arabia को, United Kingdom को पीट कर दिया है, पीछे कर दिया है, यहाँ तक कि टर्की भी India से पीछे है। तो एग्जैक्टली हुआ क्या है यहाँ पर के, अगर आप कुछ सालों से देखोगे ना gold खरीद रहे हो या फिर सालों से देख रहे होगे ना, gold का जो दाम है वो बहुत ही तेज़ी के साथ बढ़ रहा है और आज की डेट में हमें gold की कीमत बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव भी देखने को मिलेगी। अगर आप किसी ज्वेलरी शोरूम में ना लेकर जाओगे, उनको लेकर जाओगे तब मालूम होगा। देखो जो मेरी वीडियो देख रहे हैं ना आप, जिस जिसको मालूम है, जिस जिसके पास है, I understand guys आपको कितनी दिक्कत होती होगी जब आप उनको gold शोरूम लेकर जाते हो। समझदार हो आप, मैं किसकी बात कर रहा हूँ। आप तीन से चार घंटे हाँ जी हाँ जी कहते हो, उन्हें gold दिलाने के लिए, ज्वेलरी पिनाने के लिए जिद को उनकी पूरी करते हो। I understand कितना मुश्किलात का सामना करना पड़ता है आपको समझाने में, उतनी ही मुश्किलात होती है जितना रॉकेट साइंस में समझाने में होती है। खैर मैं बैचलर हूँ, आप गलती से भी कुछ और मत समझ बैठना। <clears throat> लेकिन आपके दिमाग में ना एक क्वेश्चन आना चाहिए कि आखिर सोना इतना ज़्यादा महंगा क्यों हो रहा है, वाई, वजह क्या है? देखिए इसका कुछ रीज़न है, वो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। बट अगेन देखो, दुनिया भर के अलग अलग देशों के central banks, एग्जाम्पल के तौर पर India में आरबीआई है, वो बड़ी ही तेज़ी से gold को परचेस कर रही है हाई स्केल पर। यहाँ central banks के ज़रिए खरीदारी हो रही है और रिसेंटली गोल्ड रिजर्व की जो रैंकिंग है ना वो फाइनली रिलीज कर दी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रैंकिंग लिस्ट को, जिसमें हमें यहाँ देखने को मिलता है कि India के पास जो सोने का भंडार है वो अब Saudi Arabia और यूके जैसे देशों से बहुत आगे है और India आपको बहुत ही ज़्यादा भंडार परचेस करते हुए देखने को मिलेगा। ये लिस्ट को 18 जनवरी को रिलीज कर दिया गया है। ये लिस्ट पार्टिकुलरली gold रैंकिंग के बारे में बताती है। याद रहे ये डेटा को पब्लिश करने वाले कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बिल्कुल भी नहीं है, आप इसे गलती से भी गलत मत समझ बैठना। ये बेसिकली एक मार्केट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि gold इंडस्ट्री को लेकर हर तरह का डेटा पब्लिश करती है। ये World Gold Council है, ये gold इंडस्ट्री की हर बात करती है, चाहे वो gold investment का डेटा हो, gold की माइनिंग का डेटा हो, किस कंट्री के पास कितना gold है, कहाँ कहाँ पे gold को लेकर ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं, वो सारी चीज़ें World Gold Council के ज़रिए ये यहाँ पर ट्रैक की जाती है। ये वाला जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका जो मेन ऑफिस है आपको United Kingdom के लंदन में हेडक्वार्टर्स देखने को मिलेगा। According to the World Gold Council, India के पास ना नाइन्थ लार्जेस्ट गोल्ड रिजर्व है, यानी पूरी दुनिया में, सोचिए पूरी दुनिया में ना 195 कंट्री से चंद ऑब्जर्वर भी है। पूरी दुनिया में India की रैंकिंग आपको ना नाइन्थ पर देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं India is on the ninth place, of course number one पर directly United States of America है with total 8133 gold reserve.
मिलियन पर ध्यान नहीं देना, सिर्फ टन्स पर ही ध्यान देना आप। उसके बाद यूरोप की कंट्रीज Germany, Italy, France और Russia भी आता है। देन चाइना भी आप देख सकते हैं, स्विट्ज़रलैंड भी यहाँ पे स्ट्रांग होल्ड करता है। उसके बाद हमारी एशियन कंट्रीज़ की बात करूँ तो जापान, उसके बाद India आपको नंबर नाइन पे देखने को मिलता है। अगर आप थोड़ा सा ना नीचे आ जाएंगे तो आपको टर्की देखने को मिलेगा, जो आज के टाइम पे economic crisis से गुजर रहा है। इसका आपको गोल्ड रिजर्व 478 देखने को मिलेगा, लेकिन Saudi Arabia के रिजर्व टर्की से भी कम है। फिर नीचे United Kingdom आता है 310 रिजर्व के साथ, स्पेन तो लेबनान के नीचे आता है। आ, लेकिन यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये है Russia. Russia का बहुत सारा जो gold है वो एक्चुअली स्टॉक में पड़ा हुआ है, यानी Russia का गोल्ड रिजर्व फ्रीज है आज के टाइम। वेस्टर्न कंट्रीज ने होल्ड पर लगा दिया है जब से Russia यूक्रेन की वॉर चल रही है, फ्रीज है कम्प्लीटली है। Russia और व्लादिमीर पुतिन पूरी पूरी जी जान लगाकर कोशिश कर रहे हैं कि कैसे ना कैसे करके उनके gold को दोबारा वापस लाया जाए, या ना यहाँ तक कि ना सिर्फ gold बल्कि यूएस डॉलर भी Russia का अटका हुआ है, फ्रीज है। आ, लेकिन अभी के सिनारियो को देख के लगता है कि अभी के लिए कुछ प्रॉपर पॉजिटिव डेवलपमेंट सामने निकल कर नहीं आ रही है। एनीवे, अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि क्या India ने अपनी गोल्ड होल्डिंग को इंक्रीज करने के लिए आ, ये सब किया है? देखिए जी, India ने अपनी गोल्ड होल्डिंग्स को रिसेंटली इंक्रीज किया है। अगर आप देखें तो India ने जुलाई आकर सितंबर के उस एक क्वार्टर में ना आरबीआई ने नौ टन तक के सोने को परचेस किया था, और ये पहले भी India ने एक बार किया था। उसके पहले भी India ने दस टन तक के gold को एक ही क्वार्टर में अंदर परचेस कर लिया था, और ये पिछले छः साल से लगातार हमको देखने को मिल रहा है। अगर आप gold को अच्छे से फॉलो करते हैं, gold कंटिन्यूस कंटिन्यू बढ़ते जा रही है, जिसमें से सिर्फ छः सालों में हमने ऑलमोस्ट 248 टन gold को ना परचेस किया है। तो आप देख सकते हैं कि टोटल हमारे पास 800 टन है। अब सडनली India ने इतना ज़्यादा gold को जो परचेस किया है ना, ऑफकोर्स टाइम आने पर India ऐसे हाई रेट्स पर बेचेगा। हमारी इंडियन रुपी को स्टेबलाइज करने में ये gold बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। India का जो फॉरेक्स रिजर्व में gold का जो परसेंटेज है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। ये क्लियर कर देता हूँ कि किसी भी कंट्री का जो फॉरेक्स रिजर्व होता है ना, आपको ये बात मालूम होनी चाहिए, उसमें आपको चार कंपोनेंट्स देखने को मिलते हैं। एक हो गई currency जिसमें कि यूएस डॉलर, पाउंड आ जाता है, यूरो भी आता है। सेकंड पे आता है गोल्ड रिजर्व, थर्ड पे आता है special drawing rights and fourth पे आता है reserve position with the IMF. तो gold का जो परसेंटेज है वो सडन बढ़ चुका है, ये भी यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं India ऐसा कर कर एक बड़ी स्ट्रैटेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। ना सिर्फ India बल्कि दूसरे कंट्रीज भी बढ़ रहे हैं, India ही ऐसा नहीं कर रहा है, इवन चाइना भी ऐसा कर रहा है। India ने तो सिर्फ नौ टन gold को परचेस किया था एक क्वार्टर में, लेकिन चाइना ने 78 टन gold को ना परचेस किया था और वो भी तेज़ी से अपने gold को बढ़ा रहा है अपने रिजर्व में। सिमिलरली टर्की और पोलैंड भी इस फुट स्टेप्स को फॉलो कर रहे हैं। अभी के लिए तो कंट्री सडनली gold को परचेस ही कर रही है, बढ़ा रही है अपने स्टॉक में। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि आखिरकार gold का इतना ज़्यादा रिजर्व क्यों परचेस किया जा रहा है, क्यों हर कंट्री, चाहे वो Russia हो, Saudi Arabia हो, टर्की हो, India हो या USA हो या चाइना, वेरियस कंट्रीज इस gold के पीछे क्यों पड़ी हुई है। देखिए ये सब इकोनॉमी सेफ्टी के लिए किया जा रहा है, सिक्योरिटी के लिए किया जा रहा है। अब एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ, ठीक है। मान लो गाइस आपका घर है, घर में कैश के साथ एक्स्ट्रा gold क्यों रखा हुआ होता है। अब वो अलग बात है कि कोई पहनने रखता है वो अलग चीज़ है, लेकिन मेजॉरिटी लोग एक्स्ट्रा gold भी रखते हैं। ऐसा क्यों? देखिए इसलिए ताकि gold से उनके घर की हालत सही रहे, स्टेबल रहे, फाइनेंशियल सिचुएशन में कोई प्रॉब्लम हुई तब ये एक्स्ट्रा gold काम आएगा पहनने को छोड़कर। और gold के दाम जब सस्ते रहेंगे वो खरीद लेंगे, जब दाम डाउन रहेंगे वेट करेंगे, होल्ड पर रखेंगे, जब दाम बढ़ जाएंगे उसे अल्टीमेटली सेल कर देंगे हाई प्राइस पर, क्योंकि gold एक यूनिक सेफ एसेट है और आपके पास भी रहती है। तो इसी तरीके से देश भी ऐसा ही करता है आज। लेकिन गवर्नमेंट सडन gold के रिजर्व इसलिए बढ़ा रही है because हर कंट्री का ये मानना है इकोनॉमी अनप्रिडिक्टेबल बढ़ चुकी है, पता नहीं कब क्या कहाँ वॉर हो जाए, कहाँ हालत खराब हो जाए, कौन कब क्या सैंक्शंस लगा दे। अगेन देखो, चाहे वो रेड सी हो जाता है जहाँ से ट्रेड गुजरता है, या वेस्ट एशिया हो वहाँ वॉर चल रही है, चाहे Russia यूक्रेन हो, अब तो ईरान पाकिस्तान में कुछ नेगोशिएशन हुआ था रिसेंटली, लेकिन वॉर बढ़ने के चांसेस बढ़ चुके थे। दूसरी तरफ नॉर्थ कोरिया लगातार न्यूक्लियर मिसाइल को टेस्ट कर रहा है, पानी में भी सर्कमस्टेंसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है वर्ल्ड में, दुनिया वर्ल्ड वार थ्री के करीब जा रही है करंट सिनेरियो को देखते हुए कह रहा हूँ मैं। तो जियोपॉलिटिकल टेंशन्स के चलते दुनिया भर के जो देश है वो gold को बढ़ा रहे हैं ताकि मुश्किल वक्त में यही gold इनके काम आ पाए। तो ये थी वीडियो, अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट हो ना तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको उसका जवाब दे दूंगा, साथ में हार्ट भी दे दूंगा। और अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for listening and I always say God bless you all.